मिस्टर गोट बोले? येस सर प्लीज आईए ये लीजे कैसा लग रहा है? हेवन तेंक ये ये छोटा सा सुक था मिस्टर नचिकेट? येस सर आपने मुझसे कहा था कि आपका सपना है कि हमारी ऑफिस में काम करने वाले में इस महतरे से आपका रिष्टा जुड़े सर नो, don't get embarrassed मिस्ट महतरे भी ऐसा ही चाहती है हाँ? मिस्ट महतरे प्लीज देखे इनकी आखों में प्यार देखे खुशी देखिए मिस्टर श्रीनिवासन पूरा होने जा रहा है अब आप छोटी सी चॉल में नहीं रहेंगे मेरी ऑफिस के नई ब्रांच में आप मैनेजर होंगे आपकी सैलरी 85,000 रुपीज से बढ़ा कर 1,15,000 की जाती है और आपकी 10 साल की सिवा को ध्यान में रखते हुए आपको इंट्रेस्ट फ्री लोन दिया जा रहा है 15,000,000 रुपे का सुबद बेटा महेंद्र जो कह रहा है उसे समझने की कोशिश कर और मेरे साथ चल मेरी कमपनी अभी भी तेरा इंतजार कर रही है बेटा फरस्ट फॉल मेरे पापा को यहां लाने के लिए तुमें ठैक्स बोलना चाहूँगा महेंद्र यहां हो सकता है पापा मेरे मन की बात सुने और उसे समझने की कोशिश करे अगर तुम सही साबित हुए तो अगर मैं गलत साबित हुआ तो आपकी इच्छा जरूर पूरी होगी पापा मैं आपकी कमपनी जॉइन कर लूँगा पर कहीं मेरी बात अगर सही साबित हुई तो महेंद्र तुम भी अपनी जिद छोड़कर अपने पापा की इच्छा पूरी करना कौन सी इच्छा वो मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा मेरा सपना साकार हो रहा है अभी कहूंगा तो तुम्हें ऐसा लगेगा कि अपना पॉइंट अफ व्यू स्ट्रॉंग करने के लिए तुम्हारे पापा का सहरा लिया और मैं ये चाहता हूँ कि आप मेरी बाद से तभी सहमत हो जब आपको मेरी बाद सही लगे हालां कि मुझे पता है कि ये काम मुश्किल है पॉपुलर बिलीव से एकदम ही विपरीत है और मेरी बात सही लगे तो भी शायद अच्छी ना लगे ऐसे भी चांसेश हैं लेकिन कोई बात अगर सच्ची हो तो उसमें इतनी ताकत अपने आप आ जाती है कि वो सबके दिलो दिमाग पर असर छोड़ जाती है और मैं सुख की ऐसी ही ठोच सच्चाई से अपनी बात शुरू करना चाहूँगा सुख एक ऐसी वंडर्फुल और मज़ेदार फिलिंग है कि हम उससे कभी अलग होना नहीं चाहते सुख की चाह हमेशा हमारे दिलो दिमाग पर चाही रहती है सपनों से भर दो कमरा फुल फिर एक चीज मिलेगी वंडर्फुल तो क्या सुख की सर्वमान्य व्याख्या ऐसी कर सकते हैं कि सुख वही है जिससे हम कभी उब न जाएं कभी जी न भरें अग्रीड पापा हाँ एवरिबडी सोरी सर सोरी वह बहुत बिगड़ गई फिर मैं चलकर रहा है और धूप इतनी तेज़ थी कि एक मिनट भाई आप जरह यहां आएंगे भावी दो गिलाज शर्वत मिल सकता है हाँ ऐसा शर्वत जो मन को ठंड़क दे सुख दे अब ये एक शर्वत आपके लिए है और एक शर्वत आप यहां आएंगे प्लीज अब ये दोनो एक साथ एक जैसा शर्वत पियेंगे अब इन दोनों में से किसको ज़्यादा सुख मिला अफकोस प्यून कोई ज़्यादा सुख का हैसास होगा क्योंकि वो दूप से आया है गौर करना चीज वस्तु एक जैसी ही है कॉलिटी भी एक ही है फिर भी सुख की मातरा में फर्क है बता सकते हैं क्यूं? सिंपल है मैं यहां च्छाव में बैठा था इसलिए मुझे शर्वत की प्यास कम थी और यह दूप से आये तो Sorry to interrupt प्यास का अनुभाव सुख है या दुख? अफकोस दुख प्यास किसे अच्छी लगती है ये बात आप लोग ध्यान में रखना Please continue मुझे प्यास कम थी और यह दूप से आये इसलिए इने प्यास ज्यादा थी इसलिए सुख का अनुभाव तो इने ही ज्यादा होगा न तो क्या हम ये कह सकते हैं कि शर्वत एक जैसा होने पर भी जिसको सुख का ज्यादा अनुभाव करना है उसे पहले लंबे समय तक प्यासा रहकर अपनी प्यास का दुख बढ़ाना पड़ेगा नहीं नहीं तुम तो नेगेटिव पॉइंट आफ इससे इस बात को देख रहे हो इसमें नेगेटिव या पॉजिटिव पॉइंट आफ यू की बात ही नहीं है कैनल मैं तो यूनिवर्सल लॉज की ही बात कर रहा हूँ बताओ मैं सही हूँ करेक्ट तो अब इस सुक की बुनियाद क्या है शर्बत या प्यास का दुख उसकी प्यास का दुख अरे वह कमया ज्यादा लेकिन शर्बत से सुकान बहुत हुआ ना मतलब तुम्हारे हिसाब से शर्बत हमेशा सुक ही देगा दुख नहीं राइट ठीक है भाबी सर के लिए एक शर्बत और लाना प्लीज नहीं नहीं अब प्यास नहीं है अरे प्यास का दुख खत्म होते ही इनका मुँ तो बिगड़ गया पर मुँ बिगड़ तो बिगड़ हम तो इन्हें सुक देना चाहते हैं इसलिए हम तो इन्हें थोड़ा और शर्बत पिलाएंगे प्लीज सुबोध रहने दे उसे तकलीफ हो रही है मगर शर्बत तो ओके ओके I'm convinced मतलब जितना प्यास का दुख उतना ही सुक उसके बाद तो उल्टा उसी से दुख इनका भिगड़ा हुआ मुँ हम सब ने देखा राइट महिंद्र ठीक है आप लोग जाईए थैंक्यो अब आप Mr. जिनका चॉल से फ्लैट में शिफ्ट होने का सपना है यहां और कोई है जो जोपड़े में रहता है हाँ मैं आप खुश है जोपड़े में नहीं साब घर एक हो पर घर पक्का हो इसलिए मेहनत कराऊं तो जब तक घर पक्का बन नहीं जाता उसकी इच्छा आपको सुख देती है या दुख दुख बैठी अब बताओ महेंदर इच्छा में सुख है या दुख ओके अब और कोई जो फ्लैट में रहता हो लेकिन बंगलो में जाना चाहता हो तो अब बताओ किसको ज्यादा सुख मिलेगा तीनों को अलग अलग घर चाहिए तीनों उसके लिए पूरी मेहनत भी कर रहे हैं अब जिस्ट इमेजिन कि उनको अपना मन चाहा घर मिल जाता है तो घर में पहला कदम रखते ही सबसे ज्यादा सुख किसको मिलेगा भावी तीनों को एच जैसा ही सुख मिलेगा क्यों घर की क्वालिटी और घर की कीमत तो अलग लग है हाँ फिर भी तीनों की चाह तो एक जैसी है न तो सुख पी एक जैसा ही मिलेगा मतलब घर की क्वालिटी आलग अलग फिर भी घर पाने की इच्छा और मैंथ की पीड़ा एक जैसी होने की वजह से पीड़ा की शमन का आनंद भी एक जैसा दो लेकिन घर सुख तो दे नहीं, गौन, और राइट, महेंदर साधनों से सुख मिलता ही नहीं है, ऐसा नहीं कह रहा हूँ, लेकिन सारे सुखों की बुनिया दुखी है, गौर करना, नाव, मिस्टर, आशिक, सॉरी, आपकी पर्सनल लाइट में मुझे दखल नहीं देना चाहिए, पर क्या ये प्यार वाला अनुभव आपको पहली बार हुआ है, हिचकी चाहिए मत, देखिये, रिलेशन में जितनी ओनेस्टी होगी, वो उतना मजबूत बनेगा, बोलिये, ज से पहले मेरा एक अफेर था, तो क्या उस वक्त भी आपको ऐसी ही फिलिंग हुई थी, हाँ, या फिर इससे भी अच्छी क्योंकि वो फरस्ट लव था, शायद हाँ, सॉरी, थोड़ा और इंटर्फेर कर रहा हूँ, लेकिन क्या आपको भी हर प्रेमी की तरह अपनी गर्फ समना फिरना, साथ रहना, अच्छा लगता था, हाँ, और जब ब्रेक अप का समय आया तो एक वक्त ऐसा भी आया होगा कि जिस गर्फरेंड के साथ आपने सुख की कलपना की थी, अब उसकी प्रेजन्स भी आपको इरिटेट करती हो, मगर वो, नहीं, आपकी ब्रेक अप की जैन्यून रीजन्स होंगे, आप पर डाउट करके आपकी चर्वी को बिगाड़ना मेरा उदेश्य नहीं है, मैं सिर्फ इस बात में सुख कहां से ओरिजनेट हो रहा है, यह ढूणने की कोशिश कर रहा हूँ, तो वो इरिटेशन वारा स्टेज आया था आपके रिलेशन म हाँ, थैंक यू, सारी, यानि क्या हम ये कह सकते हैं पापा, कि यहाँ व्यक्ति वही, एक्टिविटीज वही, लेकिन मन बदल गया तो उसी व्यक्ति का मिलन अब दुख का कारण बन गया हाँ, अब एक और उधारन देता हूँ सुख का, साधन छोटा, फिर भी सुख बड़ा, महीने में तीन हजार रुपए कमाने वाले मजदूर को पचास हजार की लोटरी लग जाए, और महीने में दस लाक रुपए कमाने वाले आदमी को एक लाक की लोटरी लगे, तो कौन जादा खुश होगा, अफकोस मजदूर, क्योंकि पचास हजार रुपए उसके लिए बहुत माइने रखते हैं, जबकि दूसरे आदमी के लिए एक लाक रुपए इत्ती बड़ी रखम नहीं है, करेक्ट, यानि कि गरीब आदमी जो उस पचास हजार के लिए खून पसीना बहा रहा था, मेहनत मशक्तत कर रहा था, उसके लिए जुलस रहा था, उसे उतना सुक मिला, लेकिन शिर्मंत आदमी की तड़पन एक लाक रुपए जितनी चोटी नहीं थी, उस बिचारे को तो शायद पचास लाक रुपए मिलते हैं, तब जाकर सुक मिलता, राइट पा होगा, उसको रिलीव करने में ही उसको सुक मिलेगा, so, every means of enjoyment is actually a pain killer remedy, फिर वो चाहे व्यक्ती हो या वस्तु हो, ऐसे करके भी अगर सुक मिलता है तो फिर problem क्या है, फिर तो hospital में जाना, या घाव लगने पर मरहम पठी करना, या रोग होने पर दवाई करना, इन सब को भी enjoyment वानना पड़ेगा, अब एक उधारन और देना चाहता हूं, जहां व्यक्ती एक है, चीज एक है, पर सुक अलग-अलग है, वो सरकाएं जिनने रजगुले में heaven दिखा, या सर, लीजे, हाँ, एक है, इक है, वो, इक है, एक है, या रोगना, ते एक और लीजे नहीं पास प्लीज एक और नहीं साब, पुल्टी हो जाएगी शूर, नहीं चाहिए नहीं साब ठीक है, थैंक यू, आप बैठे मतलब जैसे जैसे त्रिशना का दुख घटता गया सुक भी घटता गया और जैसे ही त्रिशना का दुख गयब सुक भी गयब उल्टा दुखदायक बन गया इससे प्रूव होता है कि सारे भौतिक सुक वस्तु आधारित ये व्यक्ती आधारित नहीं बलकि दुख आधारित होते हैं अगर भौतिक सुकों को पाना है तो पहले दुखों को जमा करना पड़ता है प्यास और त्रिशनाओं में जुलसना पड़ता है तब कहीं जाकर उस दुख को हलका करने का प्रॉसेस इंजॉयमेंट बन पाएगा अब बताईए ऐसे ब्रामक सुकों के पीछे दोड़ते दोड़ते क्यूं अपना सारा जीवन यूहीं गवा देना नए नए यूहीं कैसे जो लोग सक्सेस्फुल होते हैं मेनत बुद्धी और लगन से सक्सेस हासिल करते हैं उनके जीवन को यूहीं गवा देना कैसे कह सकते हैं ठीक है एक नजर ऐसे सक्सेस्फुल लोगों की जिंदगी पर भी डान लेते हैं होता ये है कि बच्पन में खिलोनों में सुक दिखता है थोड़ी समझ आते ही दुनिया को नए नजरीय से देखने लगते हैं तब खिलोने छोड़कर यार दोस्त, होटल सिनेमा, प्यार महबबत इन सब में ही दुनिया भर का सच्चा सुक है ऐसा मानने लगते हैं पर मैचियोरिटी आते ही सेफ एन सेक्योर भविश्य में सुक नजर आने लगता है फिर डिगरी, नौकरी, बिजनस, बीवी बच्चे, परिवार ये सब जमाने में ही सही सुक लगता है ये सब मिलता है तो अगली स्टेज में बेस्ट इन बिजनस और बेस्ट इन सुसाइटी बनने की कोशिच रहती है और जैसे तैसे मेहनत, मशक्कत, टेंशन, रिजेक्शन, एडजेस्मेंट ये सब करते करते सब पा भी ले तो तब तक उम्र निकल जाती है शरी लडखडाने लगता है तब परिवार से सच्चा सुख मिलेगा ये सोचते है पर तब तक तो उनकी अपनी सुख पाने की यात्रा शुरू हो चुकी होती है उसमें चाहते हुए भी वो आपको कितना समय दे पाएंगे अब बताओ महिंद्र इस पूरी जीवन यात्रा में कहीं भी किसी भी वस्तु ये व्यक्ति की वजए से कहीं भी ऐसा सुख मिलता है जिससे हम कभी उब न जाएं जिससे कभी जी न भरे ऐसा सुख मिलता है मिलता है तो जिन्दगी के हर मोड़ पर सुख के माइने क्यूं बदल जाते हैं क्यूं उम्र बढ़ते ही इच्छाएं बढ़ती जाती हैं प्रॉब्लम ये है कि हम सुख की ब्रहमणा से प्रेलित होकर दौडते ही रहते हैं और अन्त में अनन्त इच्छाओं से पैदा हुए दुख के धेर पर सुख का इंतजार करते बैठे रहते हैं। और महेंदर ये भी कही सुनी नहीं बलकि अनुभव की बात कर रहा हूं। वो भी सिर्फ मेरी तुम्हारी नहीं बलकि दुनिया के मैक्सिमम जीमों की बात कर रहा हूं। आप ही बताईए पापा, इसमें कहां है सुख? आपकी कंपनी में मिलेगा मुझे सच्चा सुख? और ये सब सुनकर, क्या आप लोगों को भी ऐसा लगता है? कि इस भौतिक विश्व में किसी ने भी इंद्रियों के भोगों के साधनों से कभी उबना जाएं ऐसा सुख पाया है? नहीं पाया है, ये पॉसिबली नहीं है, क्योंकि सारे भौतिक सुख दुख से इतने गहरे जुड़े हैं, कि जैसे ही दुख गायब होता है, सुख आटोमेटिकली दुख में कन्वर्ट हो जाता है, फिर कहां रहता है सुख? क्योंकि सुख की व्याख्या तो हम पहले ही तै कर चुके हैं, कि जिससे कभी उबना जाएं, वही सुख है। क्योंकि सुख दूफी होगी, I know it is difficult, हमारी बुद्धी उसे मान भी लेकिन एगो उसे स्विकार्ती नहीं है, पर भ्रमणाओं में जीने में नहीं, सत्य को स्विकार्ने में ही समझदारी है। फिर्च नहीं है। याहाला, मेंदर बापोजी बोले, बापोजी, अर्या शुपर्द, टैंकी वेरिमच, तैंकी वेरिमच, अर्यवांच मत का रोगया, तरररर्रर्र। पापुजी मान जाओ बेटा वरना मेरे जैसी हालत होगी ये देखो भाई आपका नाम भूल गया हूँ आपकी बातें आ दे हमारे बीच हुई बहस की एक एक बात या दे सक्सेस के नशे में जिस सत्ते को नका रहा था बुढ़ापे और बीमारी में वही सच अनुभा बनकर मेरे सामने आया उस वत खुले रिदे से इस बात को सुईकार लेता तो आज शायद ये नौबत ही नहीं आती खैर मैं चाहता हूँ कि जो गलती मैंने की वो मेरे बच्चे ना करें और अपने जीवन को पशु समान बना करना गवाएं क्या आप मेरे इतना काम कर सकते हैं मेरे बच्चों को वही बात समझा सकते हैं जो आपने मुझे समझाई थी प्रीज कुछ साल पहले इंसिडेंटली हमारी मुलाकात हुई थी तब आपके पापा ने भी मेरी बात मानने से इंकार कर दिया था इगो पर जैसे जैसे वक्त बित्ता गया मुझे लगने लगा कि मैं दुखों के धेर पर बैटकर सुख का इंतजार कर रहा हूँ मैं और वो ये नहीं चाहते थे कि आप सब की दशा भी ऐसी ही हो इसलिए उन्होंने मुझे यहां गुलाया अगर ये सच है तो भी कितना रूखा सच है सब छोड़ दो संसार छोड़ दो सब जूटा है, मौम आया है तो क्या सच है सुख का है I mean करना क्या है मैंने पहले ही का था कि मेरी बात सची लग भी जाए तो भी अच्छी नहीं लगेगी क्यूंकि सच्चे सुख का स्वात चखा नहीं अब तक एक चेन स्मोकर सिगरेट छोड़ेगा तो कुछ दिन तक आकुल व्याकुल हो ही जाएगा कहीं मन नहीं लगेगा उसका ऐसा ही है ये जन्मो जन्म से सुख की ब्रह्मना को ही सुख समझने की आदत पड़ चुकी है Believe me जिस दिन सच्चे आत्मिक सुख की अंश मात्र भी अनुभूती हो जाएगी ये सारे सुख आपको फीके लगने लगेंगे असल में ये बात रूखी नहीं है आप जिसे सुख समझते हैं वो रूखा है In fact, dangerous है कितने संघर्षों के बाद क्षण भर का सुख और सहनी पढ़ती है युगों की यातना बार-बार लगातार जीवन और मृत्यों की पीड़ा कीडे मकौडे घास फूस बनकर पैरों तले रौंदे कुछले जाएंगे पेड़ पौदे बनकर सर्दी बारिश धूप सहते हुए सालों तक एक ही जगा जबरदस्ती खड़े रहना पड़ेगा कुत्ते बिल्लियों वन्य प्राणियों की तरह हर पल अपने सर्वाइवल के लिए संघर्ष करना पड़ेगा सहे दुखों से भरे नर्क का मूँ भी देखना पड़ेगा सारी की सारी यूनियों में बार बार लगा तार जीवन और मृत्यू की पीड़ा हो क्या ऐसा सुख डेंजरस नहीं है अरे वास्तव में तो यहां दुखूं को छोड़ने की बात है, सब को छोड़ने की नहीं इर्षया को छोड़ना है, मैतरी को पाना है क्रोध छोड़ना है, शमा को पाना है भै चिंता छोड़कर स्वस्तता और निर्भीकता को पाना है क्योंकि सच्मुच में तो यही सब अंदर के दुख है लेकिन इन सब सुनहरी बातों से अंत में क्या पाना है? आनंद में जीवन को ही पाना है धर्म शास्त्रों के सहारे जीवन दिशा को ढूड़े तो आत्मा के गुणों का अश्वर्य, परम त्रिप्ती और निर्दोश आनंद की और यात्रा शुर हो जाएगी कैसा हो अगर सुख किसी वस्तु या व्यक्ति पर आधारित ना हो? अपना हो, अपने अंतर से उभरता हो कैसा हो अगर सुख किसी काम, क्रोध, अहंकार और अपेक्षाओं की भ्रमणाओं के आधार पर ना हो? सच्चा हो, सहज हो, बिना किसी प्रियत्न के हो कैसा हो कि सच्चा सुख क्षणिक ना होकर सतत हो, निरंतर हो ऐसा सुख मिले जिससे कभी उबना जाओ रसगुल्ला हो या राजसंपती आदमी उससे उबी जाता है फिर आगे किसी और चीज में सुख ढूढने की कुशिश करता है लेकिन हमारी आत्मा में ऐसा सुख हो जिससे कभी जीना भरे जहां कोई शंका, कुशंका, ध्विधा नहीं पर complete clarity है जहां कोई डर, भै, चिंता नहीं बलकि आत्मा की निर्भै स्थिती है और क्या कहूं ऐसे सुख के बारे में जिससे आपको ये सुख रूखा न लगे ऐसा सुख सच मुझ में होता है I mean हम इसे पा सकते हैं हाँ, 100% होता है आपको क्या लगता है शास्त्रों की अनेक शाखाओं के पारगामी हमारे रिशी मुनी सालों तक तपस्या क्यों करते थे अपने शरीर को पीड़ा दे कर भी जंगनों में परवतों की गुफाओं में ध्यानमगन क्यों रहते थे पागल थोड़ी थे के घर बार संसार छोड़कर यूही चले गए वो तपस्या कर रहे थे संपून सुख पाने के लिए मूख्ष का सुख पाने के लिए और इन सुखों को प्राप्त करने से आपको भी कोई नहीं रोख सकता जरूरत है साधना की क्योंकि अभी अगर पुरुशार्थ नहीं करोगे तो उम्र के आखरी पड़ाव में कीमती मनुष्य भव यूही व्यर्थ गवा देने की निराशा का सामना करना पड़ेगा और मनुष्य भव के अलावा बाकी किसी भव में ज्यान पाने की संभावना रेर या नहीं मत है आपको क्या करना है महेंद्र सोच लो मोक्ष नाम की वंडर्फुल चीज चाहिए या इसी दुख आधारित सोच की ब्रह्मणा में ही जीते रहना है तैय आपको करना है मैं क्या कहूँ आप कुछ कहने को छोड़ा ही कहा है आपने आपको क्या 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 है और अब ये भी बता दो कि आगे क्या करना है मोक्ष नाम की वंडर्फुल चीज को पाने के लिए मोक्ष शिकर तक पहुँचने के लिए ग्यान के ऐसे कितने स्थर पार करने होंगे उन्हें पार करने के तरकीब क्या है और एक-एक स्थर पार करने से क्रमशह कैसे आत्मा का धुग घटता जाएगा और सुख बढ़ता जाएगा ये सब देखना समझना हो तो पधारिय सत्यशोदक तृष्टी से पूर्ण ग्यान की आत्रा में